Hello everyone, welcome to my channel. So दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है हमारे सेकंड सेमेस्टर वाले स्टूडेंट्स के लिए। सो गाइस, जितने भी हमारे सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं दोस्तों, फाइनली आप लोगों के लिए आपके असाइनमेंट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आनी शुरू हो गई है। एंड दोस्तों, आप लोगों के असाइनमेंट का जो प्रोसीजर है वो स्टार्ट हो गया है। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में बताने वाली हूँ, जो कि है आपकी असाइनमेंट की फ्रंट शीट। दोस्तों, मॉर्निंग के अंदर मैंने आप लोगों के साथ जो गाइडलाइंस की वीडियो है वो शेयर की थी। उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स अपनी असाइनमेंट की फ्रंट शीट के ऊपर लिखनी है। तो दोस्तों, आपको किस तरीके से असाइनमेंट बनाना है, कौन-कौन सी डिटेल्स लिखनी है, आज की इस वीडियो के अंदर उसी बारे में Discuss करने वाले हैं। सो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि आपको कौन सी शीट यूज़ करनी है। सो दोस्तों, आप लोगों को ए फोर साइज़ की शीट यूज़ करनी है अपने असाइनमेंट को बनाने के लिए। आप लोग इस तरीके की लाइनिंग वाली शीट भी यूज़ कर सकते हो, जैसे कि मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे इमेज लगाई है, या फिर आप लोग प्लेन वाइट शीट का भी यूज़ कर सकते हो इस तरीके की। तो दोस्तों, आप लोग जैसे मर्जी चाहें वैसी शीट यूज़ कर सकते हैं, लाइनिंग वाली भी एंड विदाउट लाइनिंग भी। इसके बाद दोस्तों, एक और चीज़ जो कि आप लोगों को ध्यान रखनी है वो ये है कि आपको कोई भी कलरफुल शीट यूज़ नहीं करनी है। आप लोगों को पता होगा मार्केट के अंदर बहुत सारी फ्लावर्स वाली एंड बहुत सारी जो अलग-अलग कलर्स की शीट्स हैं वो आती हैं, लेकिन दोस्तों आपको उनका यूज़ नहीं करना है। आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ वाइट शीट का यूज़ करना है। दोस्तों, अब आप लोगों को फ्रंट शीट के ऊपर कौन-कौन सी डिटेल्स लिखनी है एंड कैसे लिखनी है उसके बारे में बात करते हैं। दोस्तों, यहाँ पे मैंने आप लोगों के लिए एक इमेज लगाई है, आप लोगों को अच्छे से यहाँ पे क्लियरली नज़र आ रहा होगा। आप लोगों को इस तरीके से अपने असाइनमेंट की फ्रंट शीट को बनाना है। दोस्तों, कुल मिलाकर आपको आपके असाइनमेंट की फ्रंट शीट के ऊपर पांच चीज़ें लिखनी है। सबसे पहली चीज़ है आपका स्कूल रोल नंबर, यानी कि आपका SOL रोल नंबर जो कि आपके आपके आईडी कार्ड के अं-, अंदर है। दूसरा आप लोगों को लिखना है आपका एग्ज़ाम रोल नंबर, जो कि आप लोगों के एडमिट कार्ड के अंदर आएगा जब आप लोगों के एडमिट कार्ड आने शुरू होंगे। तीसरी चीज़ आप लोगों को लिखना है आपका पेपर नेम, यानी कि किस सब्जेक्ट का आपका एग्ज़ाम है उस सब्जेक्ट का नेम आपको लिखना है। चौथी चीज़ आप लोगों को लिखना है पेपर कोड। तो दोस्तों, पेपर कोड आप लोगों को आपकी डेट शीट के अंदर भी मिल जाएगा, प्लस आप लोगों के जो एडमिट कार्ड आएंगे उनके अंदर भी आपका पेपर कोड अवेलेबल होता है। इसके बाद दोस्तों, आपको फिफ्थ चीज़ जो लिखनी है वो लिखना है आप लोगों को आपका नेम। तो दोस्तों, नाम आप लोग अपना लिख सकते हो और अगर नहीं भी चाहते तो नहीं भी लिख सकते हो, ये ऑप्शनल है, आप लोगों की मर्जी है। तो दोस्तों, ये टोटल पांच चीज़ें आप लोगों को लिखनी है। इसके अलावा दोस्तों, आप लोगों को लिखना है पेज नंबर। दोस्तों, पेज नंबर आप लोगों को सीरीज़ वाइज लिखना है, यानी कि आप लोगों को पेज नंबर वन से शुरू करना है एंड पेज नंबर इसी तरीके से वन टू थ्री कर कर आप लोगों को लेकर जाना है।
एंड दोस्तों आप लोगों को जो फ्रंट शीट की जो डिटेल है वो सब लिखने के बाद इस तरीके से नीचे से ही अपने आंसर को लिखना शुरू करना है। तो दोस्तों आप लोगों को इस तरीके से अपनी फ्रंट शीट बनानी है। तो दोस्तों ये तो बात हो गई फ्रंट शीट की। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट के माइंड के अंदर ये डाउट रहता है कि मैम हमें एक सब्जेक्ट के अंदर कितनी फ्रंट शीट बनानी है। तो दोस्तों आप लोगों को एक सब्जेक्ट की सिर्फ और सिर्फ एक फ्रंट शीट बनानी है। एक सब्जेक्ट के अंदर आप लोग दो क्वेश्चन सॉल्व करोगे, लेकिन आपकी जो फ्रंट शीट होगी वो एक ही होगी। तो दोस्तों ये चीज़ आप लोग प्लीज़ ध्यान रखिएगा, इस चीज़ में आप लोग गलती मत कीजिएगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट अलग अलग क्वेश्चंस की अलग अलग फ्रंट शीट बना देते हैं, तो दोस्तों ऐसा आपको नहीं करना है। आपको एक सब्जेक्ट की एक ही फ्रंट शीट बनानी है और एक सब्जेक्ट के अंदर आपको दो क्वेश्चन के आंसर को देना है। तो दोस्तों ये तो बात हो गई आपके सबसे पहले पेज की, जो कि आपके असाइनमेंट का सबसे फर्स्ट पेज होगा। उसके बाद आप लोगों को अदर पेजेस के ऊपर कौन कौन सी डिटेल लिखनी है उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। तो दोस्तों अदर पेज के ऊपर आपको सिर्फ और सिर्फ तीन चीज़ें लिखनी है। सबसे पहले आपका जो एग्ज़ाम रोल नंबर है वो, दूसरा आपका नाम और तीसरा आप लोगों को लिखना है पेज नंबर। पेज नंबर आपको सीरीज़ वाइज लिखना है, कंटिन्यू लिखना है, वन टू थ्री से आप लोग इस तरीके से स्टार्ट करते हुए जाएंगे। अब इसके बाद दोस्तों आप लोगों के माइंड के अंदर एक और डाउट आता है, काफ़ी सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि मैम हमारा एक क्वेश्चन का आंसर ख़त्म होने के बाद क्या हमें वापस से पेज नंबर एक से शुरू करना है? तो दोस्तों नहीं, मान लीजिए आपने एक क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट लिख लिया, अब आप क्वेश्चन नंबर सेकंड करने जा रहे हैं। तो दोस्तों जब आप लोग क्वेश्चन नंबर सेकंड करने जा रहे हैं तो उस टाइम पे आपको वापस से पेज नंबर वन से स्टार्ट नहीं करना है, आपको पेज नंबर को उसी तरीके से कंटिन्यू छोड़ देना है। मान लीजिए आपका जो फर्स्ट जो आप लोगों ने क्वेश्चन का आंसर लिखा है वो सात पेज के अंदर आया और अब आप लोग जो नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना शुरू करेंगे यानी कि क्वेश्चन नंबर सेकंड, वो आप आठवें पेज से लिखना शुरू करेंगे, यानी कि एट्थ पेज नंबर से लिखना शुरू करेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोगों को चीज़ों को ध्यान रखना है। इसके अलावा दोस्तों आप लोगों की जो ये जो शीट है इसके आप लोग एक साइड भी लिख सकते हो और दोनों साइड भी लिख सकते हो। काफ़ी सारे स्टूडेंट ये भी पूछते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोगों को आपके असाइनमेंट की फ्रंट शीट बनानी है एंड अदर शीट बनानी है। दोस्तों ये जो तीन डिटेल है ये आपको सभी पेजेस के ऊपर, सभी शीट्स के ऊपर लिखना है। एंड फ्रंट शीट तो आप लोगों को मैंने बता ही दी है, वो आपको इस तरीके से बनानी है। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आप लोगों को सारी चीज़ें अच्छे से समझ आ गई होंगी। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। एंड येस गाइज, अगर आप लोग चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बिकॉज दोस्तों आप लोगों के असाइनमेंट के क्वेश्चन आंसर की वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाने वाली हूँ, जो कि आप लोगों की बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी आपके असाइनमेंट के अंदर। तो दोस्तों मिलती हूँ मैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।